हेलो एर्वान जहिंद अगर आपके पस कोई रिपोर्ट है और आप इसको इस तरह से हाइलाट करना चाहते हैं मतलब यहाँ पर हम जो भी स्टेट सेलेक करेंगे उसका रोज यहाँ पर हाइलाट होना चाहिए और यहाँ पर जो भी मन सेलेक करेंगे उसका कॉलम यहाँ पर हा देता हूँ, conditioner formatting और इसको clear rules कर देता हूँ, अब भी आपको easily समझ में आना चाहिए, इसके लिए मैं यहाँ पर formulas को लगाता हूँ यहाँ पर is equal to this cell is equal to यहाँ पर state और यह जो j4 है, मतलब state यह हमेशा common रहेगा, इसके लिए मैं यहाँ पर इसको select करके f4 प्रिस करता हूँ, मतलब j के आगे और 4 के आगे यहाँ पर dollar sign आ जाएगा, और यहाँ पर जो a3 है, मतलब a3, तो इस column में हमारे state है, तो यहाँ पर जो a column है, वो common रहेगा, इसके लिए यहाँ पर सिर्फ a के पहले मैं dollar sign लगाता हूँ, और enter कर देता हूँ, तो यहाँ पर paste कर देता हूँ, control v, अभी यहाँ पर देखिए, जिस row में केदला है, वो यहाँ पर पूरे row में true आ चुका है, अभी मैं यहाँ पर इसको change कर देता हूँ, इसको मैं महारष्ट कर देता हूँ, तो यहाँ पर देखिए, जिस row में यहाँ पर महारष्ट है, वो आपर true आ यहाँ पर tab press करता हूँ यहाँ फिर bracket open उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर कॉमा दुबारं मैं इस सेल को स्ललक कर देता हूँ the equal to यहाँ पर month और month को मैं date 4 प्रेस करके फ्र्वीज कर देता हूँ और यहाँ पर हमारा row number 3 है और वह वो31아 क्योंकि हमारे जो मंत हैं वो पुरा पेश कर देता हूँ, अभी यापर हमारा स्टेट मारस्ट है, और यापर अगस्ट का मन्त है, यह सिर्फ true है, बाकि सारा false है, अभी मैं यापर मन्त को change कर देता हूँ, में कर देता हूँ, तो अभी यापर मारस्ट true है, और यापर में का मन्त true है, तो अभी मैं इस फर यहाँ पर इस फर्मुला को पेश्ट कर देता हूं और यहाँ पर यह जो common sale है इसको हम अलत किलर देना चाहते है तो मैं इसी फर्मूला को यूज करूंगा, तो मैं यहाँ पर एप्टू कर देता हूँ, इस फर्मूला को कॉपी कर देता हूँ, और यहाँ पर और की जगा पर हम एन को यूज करेंगे, कंट्रोल सी, उसके बाद इसको पुरा सिलेक कर देता हूँ, कंडिशनल फर्मेटिंग, यहाँ पर नूरूल्स, यहाँ पर फर्मूला, और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, और यहाँ और की जगा पर मैं एन टाइक करता हूँ, फर्मेट, यहाँ पर कलर, और यहाँ पर मै description और comment box में मिल जाएगी आप वहाँ पर click करके इसको download कर सकते है और हम यह पर state या फिर month को change करेंगे तो उसी तरह से यह color change हो जाएगा और हम इसको easily identify कर सकते है और यह जो conditional formatting है वो आप अलग-अलग report में use कर सकते है thank you everyone अगर यह वीडियो आपको useful लगया है तो जरूर comment किजिए और वीडियो को like किजिए और चानल को subscribe करना मत दिले थैंक यू